हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक नया रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है, बेहतरीन जॉब होने वाली है। डिटेल से डिस्कस करेंगे किस बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। देखो बीआईएस की तरफ से आपकी वैकेंसीज आउट हुई हैं, सॉरी nielit की तरफ से आपकी वैकेंसीज आउट हुई हैं, National Institute of Electronics and Information Technology, ठीक है। डिटेल में डिस्कस करेंगे क्या वैकेंसीज हैं, विदाउट गेट वैकेंसीज हैं आपकी, ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है इसमें। और देखो ब्रांच पहले मैं बता देता हूँ जिससे कि किसी का भी टाइम वेस्ट ना हो। देखो यार बी बी टेक कर रखी है तो ही आप इसमें एलिजिबल होने वाले हो, डिप्लोमा वाले कैंडिडेट अनफॉर्चुनेटली इसमें एलिजिबल नहीं है, ठीक है। अब बी बी टेक में भी कौन सी कौन सी ब्रांचेज एलिजिबल हैं, देखो यार अगर आपने computer science, electronics and communication या फिर उनसे इंटर रिलेटेड ब्रांच से अगर किसी से कर रखी है बी ई बी टेक तो ही आप इसमें एलिजिबल होने वाले हो। और remaining branches mechanical, civil, chemical, electrical कोई भी इसमें एलिजिबल नहीं है, ठीक है। और उससे पहले दोस्त अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से आगे ज्वाइन कर लो, जिससे कि आपको हर information as well as notes Telegram पर मिलते रहें और आपको सुचारू रूप से इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहे। एटीसी के मैं नोट्स प्रोवाइड करा रहा हूँ उस पर और डिफरेंट ब्रांचेस के भी नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, तो जाके आप ज्वाइन कर सकते हो, ऑप्शनल है ये आपके लिए, ठीक है। चलो अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या है इसमें। देखो बीआईएस की तरफ से आपकी वैकेंसीज है, विदाउट गेट है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होने वाला है। और nielit के बारे में मैं यार क्या ही बताऊँ आपको, nielit बहुत ही बड़ी मतलब संस्था है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर में। इसमें आपकी वैकेंसीज आउट हुई हैं, ठीक है। फ्रेशर कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होने वाले हैं। और देखो आपकी बी बी टेक होनी चाहिए, मैं पहले ही बता दूँगा आपको, कंप्यूटर साइंस में या फिर electronics and telecommunication, electronics and communication या फिर उनसे रिलेवेंट फील्ड जो भी हो, ठीक है। और डिजायरेबल में अगर आपके पास में एक्सपीरियंस है तो डिजायरेबल है, वरना कंपलसरी नहीं है। तीस साल आपकी एज लिमिट दे रखी है इसमें, ठीक है। और भी है, टोटल नाइन वैकेंसीज आपकी आउट हुई हैं। और अपर एज लिमिट मैं बता ही चुका हूँ, अनरिजर्व्ड और ई डब्ल्यू एस के लिए थर्टी ईयर्स है। फिर इसके अलावा जो भी आपकी ओ बी सी है, एस सी है, एस टी है, उनको तीन साल पाँच साल का रिस्पेक्टिवली रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब और आगे मैं बात करता हूँ, देखो यहाँ पे दे रखा है प्लेस ऑफ पोस्टिंग किसी भी पूरे ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी मिल सकती है आपको। पंद्रह दो से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे, ठीक है, पंद्रह फरवरी से, और ये चलने वाले हैं सोलह मार्च तक, ठीक है। तो आपको लगभग एक महीने का टाइम दिया जा रहा है, उसके अंदर ही आपको ये भरना पड़ेगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ मित्र तो आठ सौ रुपये आपको हर एप्लीकेशन में देनी पड़ेगी, मतलब आप फॉर्म भरोगे तो आठ सौ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे, ठीक है। और S C, S T, P W D candidates को कुछ नहीं भरना, जनरल और ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को भरना है, ठीक है। तो ये हो जाता है। अब देखो सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, इसमें रिटन टेस्ट होगा आपका, ओ एम आर बेस्ड होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं है, रिटन टेस्ट है आपका, ठीक है, जिसमें आपका टेक्निकल होगा और जनरल एरिया जिसको मतलब नॉन टेक्निकल पोर्शन बोलते हैं वो आएगा। तीन घंटे का पेपर होगा, एक सौ बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, जिसमें सिक्सटी फाइव परसेंट क्वेश्चन जो होंगे वो टेक्निकल एरिया से होंगे, थर्टी फाइव परसेंट आपका नॉन टेक्निकल एरिया होगा। अब टेक्निकल एरिया में क्या होगा, क्योंकि देखो इसमें दो ब्रांचेज एलिजिबल है आपकी, C S I T E C. तो देखो पहला पार्ट जो होगा इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स होगा, दूसरा पार्ट होगा C S I T E C. Second part में जो भी स्टूडेंट सी एस I T के होंगे वो सी एस I T चुन सकते हैं, जो ई सी के हैं वो ई सी चुन सकते हैं, ठीक है। दोनों ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल होंगे। ऐसा नहीं है कि सी एस वालों को ई सी भी लिखना पड़ेगा, कुछ नहीं, आपके पास में ऑप्शन है। अगर आप सी एस के स्टूडेंट हो तो सी एस वाला भरना और I T E C वाले स्टूडेंट हो तो ई सी वाला फिल करना, ठीक है। और हर क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, point two five negative marking होगी आपकी। कट ऑफ जनरल कैटेगरी के लिए कम से कम पचास परसेंट नंबर आपको लाने ही पड़ेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है। नॉन टेक्निकल एरिया में आपका देखो क्या पूछा जाएगा, मैं वो बता देता हूँ, वैसे इसमें नहीं दे रखा है, लेकिन नॉन टेक्निकल पोर्शन में जो आपका होगा वो एनालिटिकल रीजनिंग, देखो यहाँ लिख भी रखा है, एनालिटिकल रीजनिंग होगी और के, और कैपेबिलिटी, क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और जनरल अवेयरनेस एंड एप्टीट्यूड, ठीक है। तो जी के जी एस और यही जो आता है आपका बेसिक वही आने वाला है, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका इंटरव्यू होने वाला है। पहले आपका रिटन टेस्ट कराया जाएगा ओ एम आर बेस्ड, उसके बाद में आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। उन दोनों के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। अब देखो इंटरव्यू के लिए इन्होंने पोर्शन मेंशन कर रखे हैं कि कहाँ पे कहाँ पे आपका सेंटर पड़ेगा। अगरतला, बेंगलोर, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, जम्मू, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, ठीक है। ये आपका रिटन टेस्ट का है और जो आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराए जाएंगे वो दिल्ली में कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। और आपके जो eighty five is to fifteen का रेशियो होने वाला है, मतलब रिटन टेस्ट में जो मार्क्स आएंगे आपके वो पिचासी परसेंट कंसिस्ट करेंगे और पंद्रह परसेंट मार्क्स आपके इंटरव्यू पर डिपेंड होंगे, ठीक है। It is clear. अब देखो आपका वन इस टू थ्री में सेलेक्ट किया जाएगा, जैसे नौ नौ वैकेंसीज आउट हुई हैं तो आपको twenty seven to thirty students को सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपका इन्फॉर्मेशन पूरी हो गई और इसमें कुछ भी मेंशन नहीं कर रखा है और बचा कुछ आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने की तरीका दे रखा है कि कैसे भरना है, क्या करना है, तो वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, वो आपको पता ही है, इंजीनियर लोग हो आप, आप भर लोगे, ठीक है। तो अगर फिर भी कोई डाउट आ रहा हो भैया भरने में, आपको फिर कोई शर्म मत करना है, झिझकटाना मत, डायरेक्टली आप कमेंट करना, मैं आपका रिप्लाई करने के लिए तत्पर बैठा ही रहता हूँ, आपको पता ही है, ठीक है। और किसी भी कमेंट को मैं आपको बता दूंगा, अगर कोई भी दिक्कत आ रही हो, ये मत सोचना कि भैया मैं इंजीनियर हूँ और ये बोल दिया तो मैं कैसे ही भर सकता हूँ, भरना आप मौज से भरना, ठीक है। तो I think आपको समझ में आ गया। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।